मिलावट, मिलावट, मिलावट 31 जुलाई 2018 गोवा में गुजा नकली अंडो का मुद्दा जहां खुद विधायक ने विधान सभा में लहराये थे नकली अंडो के सैंपल जुलाई 10, 2018 जब जमशेद पुर साक्ची के रिलाइंस फ्रेश स्टोर में प्लास्टिक के अंडे बिखने की सूचना मंत्री सर्यूर राय को दी गई कोलकाता, दिल्ली, महराश्या, हर जगह से खबरें आई नकली अंडो की कोई ने फिक चाइनीज एक्स कह रहा है जो चीन से इंपोर्ट हो रहे हैं तो कोई कह रहा है कि लोकली कुछ लोग इंवाल्व हैं नकली अंडो के सिंडिकेट में माना, आज के इस दोर में हर चीज में मिलावट है तो भी जायस है इन मिलावट खोरों के जमीर जैसे निलाम हो गए हैं इस बाजार में शौक खरीदने के लिए आज हम इस वीडियो से खुलासा करने जा रहा है कि कैसे बनाये जा रहे हैं यह नकली अंडे भारत में नकली अंडा बनाने का कारोबार फलफूल रहा है यहां अंडे का दुरूनी पीला भाग यहने की योक और उसका बाहरी सफेध हिस्सा यहने की एग वाइट, सोडियम अलगिनाइट, एल्यूम, जिलेटिन, खाने योग कैल्शियम से तयार किया जा रहा है इतना ही नहीं इसमें पानी और खाने के योग यो रंगों को मिला कर उसे हूबहू असली अंडे की शक्ल दी जा रही है सबसे पहले हलके गर्म पानी यहने कुनगुने पानी में परियाप्त मातरा में सोडियम अलगिनाइट लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला कर अंडे के सफेध आकार की तरह तयार किया जाता है फिर यह से जिलेटिन और बेंजोईक एसिट एलियूम वो अन्गी दूसरे रसायनों के साथ मिला कर अंडे का सफेध हिस्सत तयार किया जा रहा है अंडे के पीले हिस्से को तयार करने के लिए सिर्फ पहले से तयार मिश्रण में खाने योग ये पीले नीबू का रंग दे दिया जाता है इसके बाद तयार सफेध और पीले हिस्से को कैलशियम को राइट के साथ मिश्रित कर अंडे के आकार में ढाल दिया जाता है नकली अंडे के कारोबार का ये था असली सच देखने में असली और नकली अंडे लगभग एक जैसे ही दिखते हैं इनको सिर्फ देखकर इनके बीच का अंतर समझ पाना इतना आसान नहीं इनके बीच का अंतर समझने के लिए इसको थोड़ा बारीकी से देखना पड़ेगा कैसे आईए बताते हैं इन 6 चीजों का ध्यान रखी आप अगर आपने इन 6 टिप्स को फॉलो किया तो आप पहचान लेंगे कि नकली अंड़ा कौन सा है और असली अंड़ा कौन सा है ध्यान से सुनियेगा नमबर एक नकली अंड़े की सबसे पहली पहचान होगी कि इसका छिलका थोड़ा सक्त होगा हाड होगा असली अंडे के तुलना में ये थोड़ा खुरदूरा भी होगा इसके अलावा छीलके के अंदर रबर नुमा कोटिंग भी होगी नकली अंडों की पहचान करने का एक आसान तरीका है उसकी चमक अगर आपको अंडे के चिलके उजले और अधिक चमकदार नजर आएं तो समझ लें कि अंडे नकली हो सकते हैं क्योंकि असली अंडों पर ज्यादा चमक नहीं होती नमबर दो अंडे के चिलके को देखने के बाद आप अंडे को फोड़िये इसको फोडने पर इसके अंदर का पीला योग और सफेध हिस्सा बाहर निकलेगा यहां आपको एक और चीज देखने को मिलेगी वो यह कि नकली अंडे को फोडते ही उसे प्लेट में निकाल कर देखने पर इसका योग कुछी सेकंड में पिखल कर सफेध हिस्से के साथ मिलना शुरू हो जाएगा वहीं असली अंडे का पीला योग तब तक नहीं पिखलता या फटता जब तक आप इसे खुद अपने हातों से फेटेंगे नहीं अगर आप अंडे को हिला कर देखें तो असली अंडा कभी आवाज नहीं करेगा जबकि नकली अंडे को हिलाने पर आप इसके अंदर से साफ आवाज आती सुन सकते हैं नकली अंडे के छिलके को जला कर देखें तो इसका प्लास्टिक कोटिंग जल जाएगा इसके जलने से बिलकुल प्लास्टिक के जलने की बद्बू जैसी स्मेल आएगी और ये धीरे धीरे आज से सिकुडता जाएगा जैसे प्लास्टिक सिकुडता है नंबर 5, नखली अंडों की एक और पहचान है कि पक जाने के बाद ये पानी में डूबते नहीं बलकी उपर ही तैरने लगते हैं, वहीं असली अंडे उबल कर भारी हो जाने की वजा से पानी में डूब जाते हैं नमबर छे, नकली अंडों को कई दिनों तक भी बाहर खुले में छोड़ दिया जाये, तो भी इनमें ना तो मक्हिया विर भिनाएंगी और ना ही चीटिया इनमें कोई भी इंटरेस्ट लेंगी ना ही चीटिया आएंगी इन शे टिप्स का ध्यान रखी और चितना हो सके इन शे टिप्स को सभी के साथ शेयर जरूर करें एक ही बात बोलना चाहेंगे जो लोग सोचते हैं कि किसी का नुकसान कर वो अपने घर चला लेंगे अपने शौक पूरे कर लेंगे उन्हें तो उपर वाला देगा सजा लेकिन अगर आप एक ग्रहाक एक जागरूग नागरिक के तौर पर ये जानते हुए कि इस जगा नकली एंडा मिल रहा है या आपके साथ कुछ घटा ऐसा और आपने दूसरों को सचेत नहीं किया इस चीज की रिपोर्ट नहीं की इन मिलावटी लोगों को शेहदी मातर ये सोचके कि छोड़ोना क्यों लड़ने जाए उनसे हम किसी दूसरी दुकान से ही ले लेते हैं अगर आपने ऐसा सोचा तो याद रखना आप भी इन मिलावट खोरों के बराबर जिम्मेदार होंगे इस जुर्म के भारत में अंडों की बहुतायत में खपत होती है अपना शरीर बनाने वालों से लेकर छोटे नन्हें बच्चों और कमजोर मरीजों तक को डॉक्टर अंडे खाने की सलाह दिते हैं ऐसे में अगर आपने जान बूझ कर इन मिलावट खोरों की रिपोर्ट नहीं की तो आपसे बड़ा गुनागार कोई नहीं होगा दोस्तों जितना हो सके फर्ज निभाई अपना और इस वीडियो को भी भारत के हर कोने तक फैला दीजिए धन्यवाद